नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फारम टोक और मैं जैपाल सिंग राठोड हर घर देशी गोवन्स हर खूंटे देशी गोवन्स इस मुहिम को पुरा करने के लिए आज के इस वीडियो में आपको एक बेतरीन शो क्वालिटी गाय की मिलकिंग वीडियो दिखाऊंगा आप अंततक वीडियो को देखेगा गाय आपके लिए बेहदी रीजनेबल प्राइज में है और साथी बेहद शांदार है अगर आज आप इस चैनल पर नहीं है हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सबस्क्राइब भी कर लें साथी नजदीक दिये गए बेल आइकन पर क्लिक कर ओल नोटिफिकेशन बेल भी दबा लें ताकि आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको रेगुलर और सबसे पहले मिलें चलिए सुरू करते हैं गाय की नसल को देखकर आप जरूर से यह अनुबव कर सकते हैं कि शांदा दूचमता की गाये है साइवाल नसल की गाये और साइवाल नसल की फीमेल काफ बचडी है इस गाये के साथ बोड़ी की स्टेंथ साइज हैवी है अच्छे कदकाठी की गाये और साथी हश्ट पुष्ट सरीर के साथ है 13-14 लीटर दूद इस गाये ने पिसले ब्याद में दिया है बड़ा आडर देखकर आप भी अनुबाव कर सकते हैं गाये की दूद छमता शांदार रहने वाली है 15 लीटर दूद छमता गाये के ओनर ने हमें बताई है जो कि अभी दूद तयार बताया गया है कूच की लंबाई मीडियम साइज की है हम्प मीडियम साइज का है कान की चोड़ाई अधिक है बारी जालर है सुन्दर नाभी की शेप है अच्छे कदगाथी में और ठंडे सील सबाओ में है इस गाये में A2 कॉलिटी मिल्क देने वाली गायों के सभी लक्षन मोजूद है खाली बार्टी देख सकते हैं आप चारो थनों की दार भी चेक करवा रहा है थन, गोल, मटोल, मुठिया थन है थनों की बीच गैप भी काफी अच्छा है और सबसे बड़ी खाशियत इसकी कीमत बेहत कम डिमांड की गई है सिर्फ 40,000 रुपे 15 लीटर दूद जमता जिस गाये की तयार हो उसके लिए सिर्फ 40,000 रुपे अगर प्राई जिमांड की जाए तो उसे बेहत ही रीजनेबल माना जाएगा आप खुद यहां विजिट करकर इस गाये को अच्छे तरीके से देखे जाचे परखें खुद अपने आद से दो समय चार समय की मिल्किंग करकर देखें इसके लिए सीस पालची से संपर्ख करें जो की बवानी डेरी फार्म के ओनर हैं और विलेज कमीनपुरा डिश्टिक शिरिगंगानगर राजसान के रहने वाले हैं आप इनकी अक्सर देशी दुदारू गाये बेहत कम प्राइज रेंज में देखते हैं वैसी प्राइज रेंज की आज की गाये भी हैं इनके मुबाइल नमबर स्क्रीन पर मेंचन की हैं ये नमबर है 90-797-93-980 इन मुबाइल नमबर पर संपरक कर आप गाये के बरे में पूरी जानकारी लें एक बार यहां विजिट भी कर लें आकर अपने आथ से मिलकिंग कर कर देखें दूद निकाला जा चुका है बाल्टी भर चुकी है लगबग अनुमान किया जा सकता है कि 7-7.5 लीटर के आसपास दूद है आपको ये गाये कितनी दूद चमता की लगती है कमेंट कीजेगा वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक बटन भी जरूर से दबा दे धन्यवाद दोस्तों